आपका चाहने वाला मरने के बाद अलग बॉड़ी में फिर से आपके पास वापस आ जाए तो फिर क्या होगा? क्या आप उसे पैचान पाऊगे? इसे एक इंटरस्टिंग सब्जेक के साथ आज की मूवी एडिक्टेरी 2002 की एक मिस्ट्री थिलर मूवी आती है एक कोरियन मूवी है तो जली एक से इस्प्रेंग करना स्टार्ट करते है ये स्टोरी है दो प्रदस और बड़े भाई की वाइफ की वह स्टार्ट होती है और हमें बड़ा बदर दिखाय जाता है जिसका नाम होता है होजीन ये एक आर्टिस होता है ये फरनीचर के साथ आर्ट बना देता है ये अपने आर्ट पर काम करता हो में दिखता है इसके बाद ये बाहर निकलता है और अपने छोटे बदर के पास जाता है जिसका नाम होता है देजीन देजिन स्पोर्ट्स कार्ट ठीक कर रहाता है यह उसे कहता है कि मुझे लगा था कि आरवी में जाकर आने के बाद तुम बदल जाओगे पर अभी भी तुम खिलोनों के साथ ही खेल रहे हो होजी इनको अपना बेदर रेस कास चलाता है या अच्छा नहीं लगता उसे समझा रहा होता है कि बहुत ही डेजिन उसे कहता है कि जो तुम करते हो यह भी डेजिरस है इसमें भी तुम हर्ट हो सकते हो साल में कितने सारे कार एक्सिटन्ट होते है पर रेस का एक्सिटन्ट बहुत ही कम ही होता है देजिन सुनने मालों ऐसे नहीं होता नेकसिन में हमें इंसु दिखाई जाती है यह बड़े ब्रदर की वाइफ है यह stage show के लिए sound वेगरा manage करती है होजिन जो होता है वो घर पर ही रहता है वो घर में खाला वेगरा सब का खैल रख लेता है उसकी वाइब जॉप करती है और यह अपने आर्ट पर काम करते है अपने किसिल में हम दिखता है कि इसका एक exhibition होने वाला होता है इसके exhibition के लिए एक आदमे से वो बात कर रहा होता है इनसी जो रात में station पर होती है तो उससे लेने के लिए होजीन जाता है वो station से बाहर निकलती ही उसका जो favorite song होता है वो वो लगाता है उसे समझ में आता कि यह आवाज कहां से आ रही है उसने already music system वाले को पैसे दी होते है जो वो music बचा सके होजीन ने अपने wife के लिए एक gift री लायव होता है उसे समझ में आता कि आज हो क्या रहा है घर आने के बाद उसके लिए बहुत सा होता है क्योंकि इसे याद नहीं होता होजीन उसे एक necklace देता है इनसु कहती है कि मेरे father का gift था यह बहुत ही precious था यह खराब हो गया था तो इसलिए अब होजीन ने इसे repair करकर उसे दे दिया है इनसु कहती है कि मेरे father मेरा बहुत ही खयाल रखते थे उन्होंने मुझे जो भ इसे पहरी मरे खुकी करने वाले होते है तविदे देजिन वह जाता है देजिन के साथ फिर यह सब बैठे होए होते है जब होजीन दो मिनीट के ल passé लए वहाँ से चला जाता है तो इनसु कुछती है कि तुपहरी कोई girlfriend नहीं है कि तुमें नहीं लगता है कि तुम्हारी girlfriend ह प्लान केंसल कर देते हैं होजिन का एक्जिविशन होने वाला होता है होजिन एक बहुत ही बड़ा आर्टिस्ट होता है रिपोर्टर इसे क्या बोलेगा वो इसके प्रैक्टिस कर रहा होता है देजिन उसे हेल्प करता है देजिन उसे कहता है कि आर्टिस्ट की तरह बोलो इसे pause लेकर लेकर बोलो होजिन जब एक कर देता है तो देजिन कहता है कि तुम से नहीं हो पाएगा यह दोनों फिर यही हस देते है यह दोनों ब्रदस एक और दूसरे से बहुत प्यार करते है होजिन देजिन को अपनी कार तक चोड़ने के लिए आता है देजिन के कार में उसने एक फीश लगाया होता है उससे कहता है कि यह जो फीश है यह गुड लग के लिए है यह तुमें किसी भी चीज से बचा कर रखेगा जब देजिन घर से चला जाता है तो इन्सू और वजिन दोनों घर पर अकिली होता है यह दोनों फिर टेबल पर हीं इंटिमेट हो जाते है इटेबल अंस्टेबल होता है तो टेबल के निझे वो कौईन लगाता है अपने एक्सिन में हम दिखता है कि देजिन अपने कार चलाने के प्रैक्टिस कर रहा है वो इतने फास्ट कार जलाता है तो कार का इंजिन भी गरम हो जाता है उसे अपना वर्क बहुत ही पसंद आता है इंसु जब का अपने काम बार पोछती है तो उसे होजेन ने लेटर भेज जाओ होता है एक दूसरे को हमेशा लेटर भेजते है तीन साल इनके शादू को हो चुके है फिर भी एक दूसरे को लेटर भेजते है ये देखकर इसकी कलिक उससे पूछती है कि ऐसा कैसे है सब लोगों को इनका लव बहुत ही अजिब लगता है रात में भी इंसु होजेन के लिए लेटर लिखते लिखते ही सो जाती है होजेन भी जब इसका लेटर बढ़ता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है होजेन जो होता है इससे गार्डनिंग अभी शोक होता है वो अपने फ्लावस को पानी दे रहा होता है तब वहाँ इनसु आती है उसका जो necklace होता है वो फिरसे तूट गया हता है Hojin को बोल रही होती है वीजिस necklace को फिरसे सुधार थो यहाँ देजिन की एक friend आती है यह जो देजिन की friend होती है यह उसे बहुत ही पसंद करती है देजिन की friend जब यह necklace देखती है तो कहती है कि बहुत ही प्रिटी है इंसु कहती है कि मेरे फादर ने बनवाय था वर्ल्ड में इसकी तरह और कोई भी नहीं है इस सिन को आप याद रखना लास्ट में इंपोर्टन्ट है नेक्स दिन आता है और यह दिन देजीन की जो रेस होने वाली होती उसका होता है या होजीन अपन देजीन कहता है कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है यह मेरा पैशन है मैं इसके बिना जी नहीं सकता देजीन की रेस स्टार्ट हो जाती है और होजीन उस रेस के लिए लेट हो जाता है वो टैक्सी डाइवर के पास जाता है और उससे कहता है यह बहुत ही लेट हो चुक लगता है, यह वो change करता है पर इसी वजए से उसका time जोता है, वो थोटा सा खराब हो जाता है, वो बहुत ही तेज गाड़ी चला रहा होता है, race track पर एक accident हो जाता है, उसे उसकी team message देती है, कि वहां से वो सही से चला है, पर उसे यह सुनाई नहीं देता, उसके आगे एक गा जाता है यह hospital बेड़ पर होता है और यह unconscious होता है तो डॉक्टर्स बात करते हुआ में देखते हैं यह कहरे होते हैं कितना अजीब वर्ल्ड है दोनों प्रदर्स का एक के साथ accident हो चुका था जो race cars चलाता था वो बच गया है और दूसरा प्रदर जो artist था वो कौमय में चला गय है अब थोड़े दिन गुजर जाते हैं और देजिन अब conscious हो चुका है यह hospital के बाहर आता है और आयने में देखते हैं इसरा डिस्टब होता है अब यह conscious में आ चुका है तो डॉक्टर्स बहुत सारी टेस्ट होगरा इसकी करवाते हैं इंसु फिर इसे घर लेकर आती है यह क उसके रूम में उसे छोड़ कर देती है दिन रातव वहां सोता रहता है नीकस दिन सुबहा जब आती है घगादम में पानी लगार रहा होता है उससरा वो वो व्ग करना स्टार्ट कर देता है अच्छी फ्रेंड थी वो उसे मिलने के लिए आई हुई है उसे कही थी है कि तुम हॉस्पिटल में थे और मेरे बहुत ही हालत खराफ हो चुकी थी जब तुम्हारी कार तैसने सो गई थी तो उसे स्क्रैप करने के लिए में गई थी वो स्क्रैप होता हुआ देखकर बहुत ही मुझे अच्छा लगा देजिन अपने कार से बैर करता है तो उस कार से वो जेलस होती है इसी वज़े से उसे उस कार को स्क्रैप होता देखकर बहुत ही खुशी हुई होती है देजिन सिगरेट पिता था पर accident हो जाने के बाद अब वो cigarette नहीं पी रहा उसकी friend उसे कही थी है कि तुम तो बहुत ही heavy smoker थे रात में हम देखते है कि देजिन की friend उसके घर पर ही होती है वहाँ जब इंसु आती ही तो देखती है कि देजिन अब cook कर रहा है देजिन कभी भी cook नहीं करता था होजिन जिस तरह से अच्छे सबजिया वगरा काटता था उसी तरह से सबजिया काट रहा है इंसु के जो favorite flowers होते है वो भी उसने लाय हुए होते है रात में हमें दिखता है कि देजिन उसके वर्क स्पेस में है और रो रहा है अब इंसु को लगता है कि देजिन देजिन ही ही नहीं होजिन की सोल उसमें चली गई है अब इंसु को लगता है कि उसका husband जो कोमा में है वो वहाँ नहीं है देजिन में वो घुश चुका है अब यह सब हो क्या रहा है इसका sense बनाने के लिए देजिन को डॉक्टर के पास लेकर आदिया डॉक्टर आज देजिन के सब symptoms वेगराज पूछते है इन्सू को बताते हैं की इन्सू को बताते हैं की उसे अपने brother जाने के बाद सदमा लग चुका है वो depression में है और इसी वज़े से यह सब हो सकता है डॉक्टरों से बोलता है कि देजीन का जो सबकॉंशेस है इसे लगता है कि वो होजीन ही है डॉक्टर इंसो को सरा देता है अगर सही तरीके से तुम्हें इन्फॉर्मेशन निकालनी है तो तुम देजीन को hypnotize करो उसके subconscious में क्या है यह तुमें पचा जलेगा रात में जब भी घर आते है तो देजीन furniture पे काम करने लग जाता है वो करते करते ही उसे चोट आ जाती है यहाँ पर देजीन की friend भी होती है उससे कहती है कि आपने आपको तुम समालो होजीन को उसने जो necklace दिया था यह देजीन उसे वापस करता है उसने वो fix करकर उसके लिए लाया हुआ होता है नेकसिन में हमें दिखता है कि hypnotize करने के लिए इंसु ने देजीन को लाया हुआ है इनका जब session चल रहा होता है तो देजीन को accident किस तरह से हुआ था यह पूछा जाता है यह पूछने पर भी होजीन का जिस तरह से accident हुआ था उसी तरह से describe करता है अब इंसु भी doubt करने लग जाती है जब देजीन आर्ट बना रहा होता है तो उसे वो देख रही होती है वो अब सोच रही होती है कि क्या यह assessment में possible है राट में जब यह सोई होती है तो देजीन वहाँ आता है उसका डोर खड़कडाता है उसे कहता है कि डोर open करो मैं कुछ करने नहीं वाला देजीन कहता है यह बहुत ही sorry हूँ पर मैं मेरे ब्रदर की रूम में नहीं रह सकता वो होजीन है इस तरह से वो बात कर रहाता है मैं अगर वहाँ सोया तो मैं कभी भी नहीं जागूंगा ऐसा मुझे लगता है यह फिर इंसु के रूम में ही सोचाता है इंसु वहाँ से जा रही हुथी है तो उसे कहती है कि प्लीज यही सोचाओ मैं बहुत डरा हुआ हूँ उसे कहती है कि देजीन के साथ रहना यह मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है मैं हमेशा उसमें होजीन ही डूनती रहती हूँ और कभी-कभी मुझे वो दिक भी जाता है मैं बहुत ही कन्फियोज हो देजीन की फ्रेंड कहती है कि तुम उसे मुझे पर छोड़ दो मैं जरा उसके साथ टाइम स्पेंट करती हूँ इसके बाद वो फिर से पहले जैसा हो जाएगा यह फिर देजीन के पास आती है उसे कहती है कि तुम मेरे साथ मेरे फादर के फादर के फादर में काम कर सकते हो तुमने मुझे कहा था कि तुम जब वार में थे तुम बहुत ही अच्छा लगता था अगर तुम फादर में काम करोगे तुम फिर से अच्छा लगेगा देजिन केता है कि मैं क्यों कही जाऊंगा या तूम मेरा ही घर है देजिन की फ्रेंड कहती है कि इन्सु ऐसा चाहती है कि तूम चले जाओ कि तूम इन्सु गिetsब करो होजिन को कौमा में रहेकर एक साल हो चुका है यह उसके लिए बहुत डिफिकल्ट है देजिन को अब तक मालूम है नहीं होता कि होजिन कोमा में है उसे लगता है कि वो मर ही चुका है ये फिर उसे देखने के लिए चाता है उसके बाद रात में हमें देखता है कि देजिन घर पर है वो जब अपनी शेकल काच में देख रहा था तो डिस्टरब हो गया, काच को उसने तोड़ दिया है इंसू उसके पास आती है, उसे कहती है कि गौह से इस छेहरे को देखो तुम होजिन नहीं हो सकते देजिन केता है कि अगर तुमें लगता है कि तुम मेरे बिना सही से रह सकती हो तो मैं यहाँ से चला जाओंगा मैं देजिन की तरह ही जीऊंगा यह फिर अपने फ्रेंड के साथ उसके फाम में आता हुआ में दिखता है इंसू होजिन जो कोमा में है, उसे मिलने के लिए आती है वो उसे कहती है कि तुम तो कभी भी लेजी नहीं थे इनने वक्त तक तुम अब क्यों सो रहे हो मैं इस साल में बहुत ही बजल चुकी हो मैं लोगों से बहुत ही जादा एंगरी हो जाती हो मैं हसती भी नहीं हूँ तुम अगर मुझे देखोगे तो तुम सप्राइस्ट हो जाओगे तुम्हारी आवाज भी अब मुझे याद नहीं आ रहे है मैं बहुत ही ट्राइ करती हूँ रिमेंबर करना पर मैं कभी रिमेंबर नहीं कर पाती जब देजीन फार्म पर काम कर रहा होता है तो देजीन की फ्रेंड उससे अनायो करती रहती है उसके साथ बेट कर बात कर रही हुती है तो देजिन उसे कहता है कि अगर तुम्हें लगता है कि मैं सही से यहाँ काम कर पाओ तो प्लीज मुझसे बात मत करो उसकी फ्रेंड उसे बोलती है कि तुम अगर मुझसे प्यार करो या ना करो पर हमेशा मैं तुमसे प्यार करती रहोंगी मैं हमेशा तुम्हारे लिए वेट करती रहोंगी अब नेकसिन में हमें दिखता है कि इंसु जब स्टेशन से आ रही थी तब जिस तरह से होजन उसे लेने के लिए आया था उसी तरह से देजिन भी उसे लेने के लिए आता है देजिन कहता है कि मैं सौरी हूँ पर मुझे वापस आना ही था फिर तुमारे बिना रह नहीं सकता था इनसु इसके बाद कहती है कि इसको मोज जो लोग होते है उनमें से कोई अगर मर जाता है तो पास दिन उसके बारे में बात करते है इसके बाद उस आदमे के बारे में कभी बात नहीं करते है यह वो बैड लख समझते है हमें भी होजिन के बारे में इसा ही करना चाहिए वो फिर होजिन की यादे बोलना स्टार्ट कर देती है वो कही थी है कि एक साल बहुत ही पारिश पड़ी थी होजीन के घर पर हम जब गए थे तो उसमें बहुत सारा पानी भर चुका था हम दोनोंने मिलकर वो सब पानी निकाला था जब तुम आरेव में चले गए थे जब तुम घर से दूर चले गए थे तुमारे टूशन फीज के लिए होजीन एक फैक्टरे में काम करता था मैं एक दिन उसे देखने के लिए गई थी और उसे देखकर मुझे बहुत ही दुख हुआ था अब देजिन कहता है कि मुझे याद है जब तुम मुझे देखने के लिए आई थी तुमने पीली टिस पहनी थी जब तुम वहाँ से जा रहे थी तब मैंने तुम्हें वहाँ देखा था मैंने तुम्हें रोका नहीं क्योगि तुम्हें अगर मैंने पैचान लिया होता तो तुम बहुत ही अफसेट हो जाती block के वक तुमने मुझे help किया था इसी वज़े से मैं वापस आ चुका हूँ टेबल के नीचे इन दोने कोईन रखे थे यह भी निकालता है और उसे देता है यह कहता है कि यह जो कोईन है यह हम दोनों ने आज तक एक दूसरे से कितना प्यार किया है इसका है सिम्बॉल है यह दोनों फिर एक दूसरे को हग कर ले थे राद में एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जोके हमें दिखता है इनसु अब इससे एकसरेब कर लेती है यह पार्क में जाते हैं शॉपिंग गरते हैं एक नॉर्मल सी लाइपस्टाल ले जीते हैं देजिन अपने आर्ट पर काम करता है और उसका भी एक्जिबिशन अब होने वाला होता है नेक सिन में हमें इनसु देजिन की फ्रेंड से बात करें यह दिखता है उससे समझा रहे होती है कि देजिन ही होजीन है देजिन की फ्रेंड कहती है कि वो वैसे भी जैसे पहले था वो वैसा नहीं रहा है अब देजिन जाहा है वहाँ में नहीं रह सकती है वो वो एक कंट्रे छोड़ कर बाहर स्टडी करने के लिए जाने वाले होती है लास्ट बार देजिन से मिलने के लिए वा आती है देजीन उसे पुछता है कि क्यों तुम बहार जा रही हो क्या मेरी वज़े से जा रही हो उसे पुछता है कि कब तुम वापस आओगी ये कहिती कि मेरा वेट करनी के लिए देजीन या नहीं है तो मैं क्यों वापस आओँगी वो बोलती है कि क्या मैं तुम्हें देजीन समझ का कुछ बोल सकती हूँ वो फिर उसे rotten bastard कहती है उसके बाद उसे wish करती है कि उसकी life बहुत ही अच्छी जाए उससे वो एक hug मांगती है वो बोलती है कि तुम कैसे भी मुझे hug दे सकते हो देजीन या होजीन मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता देजीन फिर उसे एक bomb hug देता है यह कहती कि दुम देजीन नहीं हो देजीन कभी भी इस तरह से मुझे hug नहीं करता था इसके बाद देजीन को एक call आ जाता है इसका exhibition होने वाल है तो इसका एक call होता है अपने एक सेने में दिखता है कि इनसु को डॉक्टर नहीं बुलवाया है डॉक्टर से खहते है कि तुम्हारा जो husband है यह non-responsive है वो branded हो चुका है वो अंदर से मर रहा है तो इसी वज़े से उसका life support उन्हें निकाल लेना चाहिए यह उसे वो suggest करते है इनसु और देजिन फिर डिसार करते है कि होज़े इनका life support उन्हें निकाल देना चाहिए अब थोड़ा टाइम दूजर चुका है अब में दिखता है कि इनसु देजिन के बच्चे से pregnant है देजिन का एक art exhibition चल रहा होता है यह दोनों अब बहुत ही एक दूसरी का साथ खुश है इनसु जब घर पर होती है तो उसे एक parcel आता है यह parcel जो होता है यह देजिन के लिए होता है पर यह parcel वो ऊपन कर लीती है इस पारसल में उसके पास जो necklace है इसी तरीके से एक necklace होता है यह जो parcel है यह देजिन के friend ने भेजा है इसमें एक letter होता है इसमें लिखा होता है कि तुम्हें original कभी ना कभी तो चाहिए होगा इसलिए मैं return कर रही हूँ मैं कभी भी तुम्हारा जो इस sick love है यह समझने पाऊंगे मैं hope करती हूँ कि कभी ना कभी मैं तुम्हें भोल चाऊंगे अब देजिन के friend को होजिन के पास जो necklace था वो कैसे मिला है यह हमें दिखता है जब इसलिए होजिन को necklace दिया था तो इस necklace उसने एक bottle में छीपा कर दिया था जब देजिन की friend last बार उसे मिलने के लिए आई तो necklace उसे मिल गया था देजिन को इस necklace के बारे में पता ही नहीं था यही necklace उसने लोटा है वो देजिन को indirect लिए कि उसे पता है कि वो होजिन नहीं है वो सब pretend कर रहा है और जो इन्सू को लव करता है उसे समझ में नहीं आ रहा अब इन्सू disturb हो जाती है वो देजिन की सब चीसे देखने लग जाती है यहाँ देजिन की room में उसे एक secret world मिल जाता है यह वो चेक करती है तो उसके बहुत सारे फोटोस भा होती है इन्सू के father ने उसका necklace जिस plant से बनवाया था उसने वो बहुत सारे लाकर रखे हो गते है इसके पास वो है तो वो कभी भी यह necklace बनवा सकता है यह बहुत ही rare होता है पर फिर भी इसने वो इकटा करकर रखे होते है अब हमें देजिन की खानी समझ में आती है देजिन एक दिन जब पार्क में था और फोटो ले रहा था तब ही उसे इन्सू दिखी थी इन्सू अपने bicycle से जा रही थी देजिन ने जोसब डायरी में लिखा है वो इन्सू पढ़ रही होती है उसमें लिखा होता है कि जिस दिन मैंने इन्सू को देखा तब यह magical था वो sunshine की था मेरी जिंदगी में आई थी मैंने जब उसे देखा तो मेरे अंदर जोसब sadness था वो एक की पल में पुरा मिट गया मैंसे किस तरह से explain कर सकता हो यह मुझे समझ में ने आ रहा इसी रात देजिन जब होजिन के साथ था तो होजिन अपनी girlfriend को उसे मिलवाने वाला था जब होजिन ने इन्सू को introduce कराया तो देजिन का दिल तूट चुका था वो कहता है कि मुझे लगा कि पूरे वर्ल्ड ने मुझे abandon कर दिया है जब होजिन का वेडिंग दे था तो देजिन ने कहा था कि मेरी ब्रदर की आशादी है उसके लिए मैं बहुत ही happy हो इस वर्ल्ड में सबसे fortunate आदमी हो आज से बन जाएगा मैं भी खुश हो क्योंकि मैं इनसु को हमेशा मेरी पूरी लाइफ तक देख सकता हूँ होजिन मुझे सब कुछ बताता है उसे low letters लिखना नहीं आता तो उसके low letters में ही लिखता हूँ ये explain करता है क्यों से क्यों इनसु के बारे में सब कुछ बताता होजिन देजिन को सब कुछ बताता था इसे वज़े से देजिन को सब कुछ बताता देजिन ने रिखा होता है कि मैं lucky हूँ मैं उन दोनों के साथ ही रहता हूँ पर अभी तक मैं पागल नहीं हुआ हूँ जब इनसु ये सब पढ़ती है तो बहुत ही डिस्टर हो जाती है वही वह रोने लग जाती है वह बाहर आती है और सोचने लग जाती है मूवी के फर्स में हमने देखा था कि इनसु ने देजिन से पूचा था देजिन केता है कि कभी-कभी मुझे लगता है कि सब कुछ चीज़े मुझे फेक देनी चाहिए पर मेरा जो वर्क है इसमें घुल मिल जाता हूँ पूरे लाइफ तक इसा ही चलता रहेगा ऐसा मुझे लगता है इनसु अकेली बेटी हुए होती है और उस सब कुछ सोच रही होती है वो देजिन की आर्ट गैलरी में फिर आ जाती है देजिन उसने जो सब आर्ट की होते है यह सब उसे दिखाता है देजिन उनकी अब जो फ्यूचर लाइफ है इसके लिए बहुत ही पॉजिटी होता है देजिन ने उसकी बेबी के लिए भी आर्ट बनवाय हुआ होता है देजिन अपने ब्रदर की अस्तिया भाहा देता है वो अपने ब्रदर से बात कर रहाता है यह कहता है कि तुमने अपने आपको सैक्रफाइस कर दिया यानि कि मैं जी सको क्या तुम्हें पता है कि इंसु से मैंने पहले प्यार किया था मैंने उसे इतना प्यार किया था कि मैं तुम दोनों के लाइब से चला जाना जाता था इंसु को कभी यह मालूम नहीं था वो हमेशा तुम्हारे बारे में सोचते रहती थी मेरे ब्रदर तुम अब इस वर्ड में नहीं हो पर मरा हुआ असल मैं मैं ही हूँ मुझे अब तुमारे जैसे रहना पड़ता है मैं अब तुम बन चुका हूँ मैं जो सब चीजे करता था वो मैं कर नहीं पाऊंगा मैं हमेशा के लिए अब तुम बन जाऊंगा और इंसु मुझे ही पयार करेगी इंसु मेरे पास थो होगी पर वो हमेशा तुम्हारी ही याद करती रहेगी वो अपने ब्रदर को कहता है कि कभी भी मुझे माफ ना करना यूँ एक एक का रोने लग जाता है यही मुवी एंड हो जाती है अब को यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इसी मुवीज लेकर आते रहता हूँ इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफेशन आइकों में दबाना मत बुले याणि कि आपको सब मुवीज मिलते रहे हम फिसी मिलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थांक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये